दोस्तों बिहार डीएलएड को लेकर जो है बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जो भी कैंडिडेट्स बिहार डीएलएड का फॉर्म फिल किए हैं उनका जो है Admit Card डाउनलोड कैसे होगा, इसकी क्या प्रोसेस है, इसके अलावा क्या क्या गाइडलाइंस है, हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। क्योंकि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जो है Admit Card से पहले, देख सकते हैं यहाँ पे एक Admit Card से पहले जो इन्होंने एक विज्ञप्ति जारी किया हुआ है। विज्ञप्ति संख्या आप देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, इसमें सारी जानकारी बताई गई है, बहुत चीज़ें जो है बदलाव किया गया है। अब वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ सके, किस प्रकार से Admit Card डाउनलोड होगा और किस लिंक से Admit Card डाउनलोड होगा, कब लिंक Admit Card जारी होगा, इसकी हम सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, सारा प्रोसेस बताएंगे। लेकिन ये जो ऑफिशियली अपडेट जो आया हुआ है बिहार डीएलएड प्रवेश परीक्षा को लेकर, ये हम आपको जो है विस्तार से समझाने वाले हैं। क्योंकि यहाँ पे आपको ना क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जानी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर नहीं जानी है, इसके अलावा बहुत सारे अपडेट ये भी है कि बहुत जगह पे जो है एग्जाम यहाँ पे आयोजित नहीं होगा, इसकी वो लेकर अब यहाँ पे अपडेट आया हुआ है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पे निकल कर आई हुई है। अब वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से समझा सकूँ। देखिए ये जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो है ये विज्ञापन जारी किया गया है आज के डेट में कुछ देर पहले। इसमें लिखा गया है कि प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड पाठ्यक्रम सत्र चौबीस छब्बीस में नामांकन हेतु ऑनलाइन सी बी टी विधि से आयोजित होने वाली डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा दो हज़ार चौबीस का आयोजन प्रवेश पत्र निर्गत करने तथा परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी, उनके अभिभावकों, संबंधित जिला पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं अन्य संबंधित के लिए परीक्षा संबंधित आवश्यक सूचना यहाँ पे निकाला गया है। यहाँ आप सबको बता दूं फ्रेंड्स, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है वो होने वाला है तीस मार्च से लेकर अट्ठाईस अप्रैल तक। लंबा एग्जाम चलने वाला है क्योंकि कई लाख कैंडिडेट जो है इस बार बिहार डीएलएड का फॉर्म भरे हुए हैं। अब किस किस राज्य में यहाँ पे जो है आपका, सॉरी किस किस जिला में आपका जो यहाँ पे होगा एग्जाम, तो देखिए पटना में होगा, भोजपुर, भागलपुर, सारण, सीवान, दरभंगा, गया, मुजफ्फरपुर और पूर्णिया में जो भी परीक्षा केंद्र है वहां पे दो दो पालियों में आपका जो यहाँ पे परीक्षा आयोजित किया जाएगा। अब देखिए रिपोर्टिंग टाइमिंग बोला गया है सुबह की जो प्रथम पाली है साढ़े आठ बजे और गेट क्लोज हो जाएगा साढ़े नौ बजे, तो आपको ना पहले पहुंच जाना है, ध्यान रहे गेट क्लोज होने से पहले पहुंच जाना है। इसके बाद से जो टेस्ट टाइमिंग चलेगा दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक, यानी ढाई घंटे का एग्जाम होगा। और जो भी विकलांग पर्सन है उनके लिए यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा समय दिया जाता है क्योंकि वो विकलांग है। द्वितीय पाली की बात करें तो इसका जो एग्जाम स्टार्ट होगा वो होगा तीन बजे से और शाम को चलेगा साढ़े पाँच बजे तक। ये इसका जो है रिपोर्टिंग टाइमिंग है, गेट क्लोज होने का टाइमिंग है, तो इससे पहले आपको पहुंच जाना है, ढाई से पहले पहुंच जाना अगर आपका द्वितीय पाली में एग्जाम है तो। कल से Admit Card जारी होगा। देखिए यहाँ पे तेईस मार्च से जो है आपका Admit Card डाउनलोड होगा। आप यूजर आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके जो है इस वेबसाइट से अपना जो है Admit Card को डाउनलोड करेंगे। जैसे Admit Card आएगा हम प्रॉपर एक वीडियो बना देंगे कैसे आपको Admit Card डाउनलोड करना है। अब बात समझते हैं यहाँ पे जो है बड़ा अपडेट जो आया है उसको लेकर। देखिए दिनांक तीस मार्च से अट्ठाईस अप्रैल के अंतर्गत देख रहे हैं ना, जिसमें बोला गया है कि ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को और सत्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, जो कि रामनवमी है, और ग्यारह अप्रैल को ईद है, फिर उन्नीस अप्रैल को लोकसभा चुनाव प्रथम चरण का जो चुनाव है वो होने वाला है, एवं छब्बीस अप्रैल को लोकसभा चुनाव द्वितीय चरण का होने वाला है, जिसके कारण परीक्षा आयोजित नहीं होगा। यानी ग्यारह अप्रैल को, सत्रह अप्रैल को, छब्बीस अप्रैल को और उन्नीस अप्रैल को आपका जो है परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। अब जिस जिसका इस दिन एग्जाम होगा उनको जो है आ, मतलब उनका इस डेट पे आएगा ही नहीं Admit Card, मतलब इस डेट को किसी का आएगा ही नहीं। इन्होंने पहले ही बता दिया कि इस इस दिन को हम एग्जाम नहीं कंडक्ट करेंगे। लेकिन देख रहे हैं ना, एग्जाम आपका जो चलेगा तीस तारीख से लेकर, मतलब तीस मार्च से लेकर अट्ठाईस अप्रैल तक प्रॉपर आपका चलने वाला है। लेकिन बीच में छब्बीस अप्रैल, ग्यारह अप्रैल, सत्रह अप्रैल और उन्नीस अप्रैल को आपका एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि उस दिन आपका छुट्टी है ईद के वजह से, रामनवमी की वजह से, और जो प्रथम चरण का लोकसभा का चुनाव है उसको लेकर, और द्वितीय चरण का जो चुनाव है उसको लेकर। अब यहाँ बोला गया कि लोकसभा दो हज़ार चौबीस प्रथम चरण का चुनाव की तिथि उन्नीस अप्रैल निर्धारित रहने के कारण जिला गया में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर दिनांक सोलह अप्रैल से इक्कीस अप्रैल तक परीक्षा आयोजित नहीं होगी। तो ये प्रथम चुनाव जो गया में पड़ रहा है उसका यहाँ पे देख रहे हैं ना, इतना से इतना के बीच जो है आपका नहीं कंडक्ट करा जाएगा। अब इसमें जिला भागलपुर, पूर्णिया में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर दिनांक तीस मार्च से तेईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक परीक्षा संचालित यहाँ पे की जाएगी। तो यहाँ पे भागलपुर में यहाँ पे देखिए जो है केंद्र का यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा यहाँ पे नाम डाल दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, जिसको यहाँ पे बता दिया गया है। अब यहाँ बोला गया, देखिए आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। देखिए समझिए, पहले जब आप Admit Card डाउनलोड करेंगे ना, तो Admit Card पे आपका डेट और टाइम यहाँ पे रहने वाला है। ये जो भी डेट दिया गया है ना, इस डेट से आपको कोई मतलब है ये नहीं है, क्योंकि इस डेट पे ये लोग किसी का भी एग्जाम देंगे ही नहीं, क्योंकि उस दिन छुट्टी है। तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। और ध्यान रहे, जब भी आप Admit Card डाउनलोड करें वहाँ इंस्ट्रक्शन को प्रॉपर पढ़ें, प्रॉपर जानकारी को देखें। अगर कोई भी समस्या होती है तो आप इस मेल आईडी पे इनको जो है मेल कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा समय है। एग्जाम जो है आपका स्टार्ट हो रहा है तीस तारीख से और आपका Admit Card आएगा तेईस तारीख। तो इससे पहले आप इस मेल पर कोई भी मेल लिख सकते हैं, अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है, प्रवेश पत्र में कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है तो, या फ़ोन नंबर है इनका यहाँ पे, आप इस पर आप जो है कॉल भी कर सकते हैं, या इनके जो ऑफिस है वहाँ पे भी आप जा सकते हैं, बिहार बोर्ड का जो ऑफिस है, कोई भी दिक्कत होती है तो। अब देखिए यहाँ पे आपको मैंने बता दिया कहाँ से Admit Card डाउनलोड होगा। ये जो अपडेट है ये आपको समझ में आ गया। अब समझते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जानी है। देखिए डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे देखिए समझिए क्या क्या लेकर जानी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस है। आवेदक के साथ अपलोड किए गए जो फोटो है, पासपोर्ट आकार का रंगीन फोटो को मूल प्रवेश पत्र के ऊपर जो है आपको चिपकाना है। मतलब क्या, जब आप Admit Card डाउनलोड करेंगे तो वहाँ एक बॉक्स बना रहेगा, वहाँ अपना Admit Card को क्या करेंगे, Admit Card के ऊपर एक बॉक्स रहेगा फोटो चिपकाने का। जिस प्रकार से आपने फॉर्म भरते समय जो फोटो अपलोड किया था वही वाला फोटो जो है आप यहाँ पे चिपकाएंगे। इसके बाद से जिस परीक्षा कक्ष में जिसे परीक्षा कक्ष में वीक्षक को जमा करना होगा। अब ये जो Admit Card है वहीं पे आपसे जमा करा लिया जाएगा, ये विशेष ध्यान देना है। तो आपको क्या करना है, एक एक्स्ट्रा Admit Card अपने पास घर पे रखना है, क्योंकि आपका जब भी Result आएगा या डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो आपको Admit Card मांगा जाता है। तो एक्स्ट्रा Admit Card फोटोकॉपी अपने पास रख लेंगे एक एक्स्ट्रा में, और जो आप Admit Card लेकर जाएंगे वो वहाँ वीक्षक जो होते हैं इनविजिलेटर, वो आपसे मांग लेंगे, देंगे नहीं आपको। इसके अलावा एक कोई आईडी प्रूफ आपको ओरिजिनल लेके जाना है, जैसे कि आधार कार्ड या जो भी वोटर आईडी कार्ड हो गया, बैंक पासबुक हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, फोटोयुक्त राशन कार्ड या सरकार द्वारा कोई भी आईडी प्रूफ जो है मान्य हो उसको आप लेकर जाना है। और मूल प्रति यानी ओरिजिनल भी लेकर जाना है, साथ साथ उसका एक छाया प्रति भी लेकर जाना है। यानी आपको जो डॉक्यूमेंट्स में लेकर जानी है क्या, तो पहले यहाँ समझिए, देखिए डॉक्यूमेंट्स में एक आईडी प्रूफ, क्या एक आईडी प्रूफ, इसका एक फोटो कॉपी भी लेकर जाना है, ओरिजिनल भी लेकर जाना है एंड फोटो कॉपी भी। इसके अलावा Admit Card, जी हाँ Admit Card भी लेकर जाना है। इसके अलावा आपको जो है ना जो फोटो है वो चिपकाना है आपको Admit Card पे। Admit Card पे ऑप्शन दिया रहेगा कि यहाँ आपको फोटो चिपकाना है, वहाँ फोटो चिपका लेंगे। तो ये जो है आपके निर्देश हैं। अब यहाँ लिखा गया है प्रवेश पत्र पर बिना फोटो चिपकाए और बिना वैध फोटो पहचान पत्र के अभ्यर्थियों को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थी अपने साथ लेखन सामग्री जैसे कि पेंसिल, बॉल पॉइंट पेन अवश्य लाएंगे। कोई भी रफ पेपर एवं अन्य सामग्री लाना वर्जित है। कंप्यूटर परीक्षा आधारित पद्धति पर होगी और यूजर नेम और पासवर्ड जो कि परीक्षा केंद्र पर परीक्षा प्रारंभ के दस मिनट पूर्व सभी अभ्यर्थियों को आवंटित किए जाएंगे, जो कंप्यूटर पर डालने के बाद परीक्षा आरंभ होगी। यानी ये सब जो है गाइडलाइन सब पढ़ेंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक दे दिया जाएगा, या किसको निगेटिव मार्किंग आपको नहीं होने वाला है। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो उसे आप टिक भी मार के आ जाएगा, तुक्का जिसको बोलते हैं। प्रवेश पत्र के विहित स्थान पर वीक्षक के समक्ष अभ्यर्थियों का अपना हस्ताक्षर करना अनिवार्य होगा और बायोमेट्रिक आपका लिया जाएगा, तो बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज कराई जाएगी, ध्यान रहे। और देखिए यहाँ पे लेकर साथ ही सभी अभ्यर्थियों का वेब फोटो भी यहाँ पे लिया जाएगा। इस परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का नामांकन के वक्त परीक्षा कक्ष में लिए गए बायोमेट्रिक उपस्थिति से मिलान भी किया जाएगा, यानी जो कैंडिडेट्स यहाँ पे बायोमेट्रिक देगा उसे एडमिशन के समय भी मिलान किया जाएगा। अभ्यर्थियों को अपने अंगुलियों पर मेहंदी, स्याही, रंग, नेल पॉलिश ये सब जो है नहीं होना चाहिए, वरना आपका बायोमेट्रिक में प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस चीज़ से आप जो है ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ लिखा गया है कि अभ्यर्थियों को अपने हाथ, बॉल पॉइंट पेन, परीक्षा संबंधित दस्तावेज जैसे प्रवेश पत्र, फोटो परिचय पत्र आदि लेकर आना आवश्यक है। यानी ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है, एक Admit Card, एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ और आईडी प्रूफ का एक फोटो कॉपी, और जो आपका फॉर्म भरते समय फोटो लगा था वो फोटो भी आपको चिपका लेना है Admit Card पे, पहले से चिपका के लेके जाना है। तो कल हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे किस प्रकार से Admit Card डाउनलोड करना। अगर आप ये नोटिस डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने आपको जो है ना एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, आप यहाँ से सारी जानकारी को पढ़ सकते हैं। देखिए ये जो है नोटिस है, हमने नोटिस भी लगा दिया है। और जैसे ही आपका Admit Card आएगा, बहुत जल्दी आपका Admit Card कल आ जाएगा और आप यहाँ से जो है नोटिस को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए आपका Admit Card जो आएगा ना इसी वेबसाइट पे आएगा, भले वो बोल रहे हैं बिहार बोर्ड की वेबसाइट पे आएगा, बट वैसा नहीं है, आपको यही वेबसाइट से आपका जो है क्या होगा, Admit Card डाउनलोड होने वाला है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।